नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपको कुछ ऐसे tips, ऐसी जानकारी देते हैं जिनका आपको बहुत ज़्यादा लाभ होता है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं आज की वीडियो में क्या है खास। दोस्तों, आज की वीडियो में ये है कि तरबूज से गर्मियों में गोरी त्वचा हम कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, गर्मियों का महीना है और लोग बाहर निकलने से डरते हैं कि उनकी स्किन काली ना हो जाए, उनकी त्वचा पे कोई दाग धब्बे ना आ जाएं। इसकी वजह से वह औरतें बाहर ही नहीं जाती हैं। दोस्तों, पर हम आयुर्वेदिक के कुछ ऐसे नुस्खे बताएंगे जिनसे आप आसानी से बाहर जा सकती हैं बेचिंत। चलिए दोस्तों, वक्त ना ज़ाया करते हुए वीडियो में आगे देखते हैं क्या है इसके उपाय और आप इसका कैसे कैसे इस्तेमाल कर सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, हमारे नुस्खों से बहुत ही ज़्यादा फायदा होता है। अगर आप हमारे नुस्खे अपनाते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट लाभ होगा ही होगा और आपके सामने एक ऐसी गोरी चिट्टी निखरी नेचुरल त्वचा निकल कर बाहर आएगी कि सब आपसे पूछेंगे कि हाय ये कैसे हो गया। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ इसके उपाय। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करूंगी नारियल पानी की। नारियल पानी बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है, इसलिए रोज़ाना नारियल पानी पीने से चेहरा बहुत ज़्यादा चमकने लगता है। नारियल के पानी से धोने से दाग धब्बे भी हट जाते हैं। नारियल का पेस्ट बनाकर उसे चेहरे पर लगाने से चेहरा एकदम निखार कर आता है। तो दोस्तों, उससे आपका रंग भी गोरा हो जाता है और आपकी स्किन ग्लो भी करने लगती है। जी हाँ दोस्तों, अब मैं बात करती हूँ अंडे की। अंडे के पीले भाग यानी जर्दी को अपने चेहरे पर लगाने से चेहरा गोरा हो जाता है। अंडे के अंदर शहद और नींबू मिलाकर लगाने से बहुत ज़्यादा लाभ होता है। तो दोस्तों, अब इसका आपको इस्तेमाल कैसे करना है, पहले आप अंडे को शहद में मिला लें और उसके अंदर कुछ बूंदें नींबू की मिलाएं। इसको अच्छे से मिला लें। जब ये पैक तैयार हो जाए, इसे अपने चेहरे पर लगाएं और कुछ देर तक सूखने के लिए छोड़ दें। और दोस्तों, सूखने के बाद आपको ठंडे पानी से अपना चेहरा धोना है और उसके बाद आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी, बिल्कुल चमचमाने लगेगी। जी हाँ दोस्तों, तरबूज का सेवन गर्मियों में तरबूज बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसमें पानी और पोषक तत्व बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। इसका नियमित सेवन करने से शरीर में ताजगी और ठंडगी बनी रहती है। तरबूज का छोटा सा टुकड़ा लेकर अपने चेहरे पर मले। दोस्तों, आपको एक मसाज की तरह इस्तेमाल करना है। उसको कुछ देर लगा रहने दें और उसके कुछ घंटे बाद उसे अपने चेहरे को धो लें। तो दोस्तों, अगर आप ये नियम रोज करेंगे तो आपका चेहरा चमचमाने लगेगा और आपका चेहरा गोरा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, दूध और केसर भी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। यदि आप अपनी स्किन के लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे हैं तो आपको दूध और केसर का प्रयोग करें। थोड़े से दूध में केसर की पत्तियां को पीस लें। इसे दूध में चेहरे से मसाज करें। कुछ देर उसे लगा रहने दें और सूखने के बाद उसे अपने चेहरे को धो लें। रंग आपका निखर कर बाहर आएगा और आपका फेस ग्लो करने लगेगा। तो देखा आपने दोस्तों, मैंने आपको चेहरा साफ करने के कितने सारे घरेलू उपाय बताए हैं। अगर आप इन घरेलू उपाय का इस्तेमाल करते हैं तो आपका चेहरा एकदम ग्लो करने लगेगा और आपकी स्किन भी बहुत ज़्यादा मुलायम हो जाएगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए tips एक नए नुस्खे के साथ। तो उसके लिए आप मेरा चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।